Hello friends, welcome to Gargi Classes. Date आज की 1 सितंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial और Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो देखेंगे that is term of terms of recovery. देखो अप्रैल जून क्वार्टर का अभी डेटा रिलीज हुआ है जीडीपी के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो वैसे तो ये देखो पूरी एक इकोनॉमी की इमेज तो पूरा क्लियर नहीं करती, पर एक ट्रेंड हमें समझ में आएगा, उस पॉइंट ऑफ व्यू से एक बार इसको डिस्कस करेंगे। दूसरा इधर आर्टिकल टू एंगेज तालिबान और not to. देखो इस आर्टिकल से रिलेटेड, इस मुद्दे से रिलेटेड बहुत सारे कंटेंट हम ऑलरेडी देख चुके हैं, तो लास्ट में एक या दो पॉइंट और देख लेंगे इसमें जो एक्स्ट्रा हमें मिलेंगे वो विवेक काटजू जी के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है ये। इसके अलावा हम जो डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं दूसरा article that is lost lesson. इसमें क्या है कि जो स्कूल एजुकेशन आज से री स्टार्ट हो रही है उसमें भी मेनली फोकस किया जा रहा है नाइन टू ट्वेल्थ, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल है एक तो ये, और एक ये हैप्पियर A Happier School जिसमें कि समग्र शिक्षा स्कीम 2.0 ये देखो 4 अगस्त को लॉन्च की गई थी, राइट। तो जो कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 में इस चीज़ को एनविसाज किया हुआ था, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। बाकी editorial पे, पेज पे अगर हम देखें how we look back matters, ये अमृतसर का जो अभी आप देखते हो रिवैम्प किया गया है पूरा जलियांवाला बाग, या फिर जो भी चेंजेस लाए जा रहे हैं। फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को हम एक कहते हैं ना कि हमारी जो प्रॉब्लम हुई थी, जो पार्टीशन का जो एक डर है जिसको हम बोलते हैं कि पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करने के लिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने अनाउंस किया था, तो उसको लेकर के यहाँ पर मनीष तिवारी जो कि अपोजिशन के लीडर उनके द्वारा ओपिनियन दिए जा रहे हैं, हम डिस्कस नहीं करेंगे। केरला में केसेस क्यों राइज हो रहे हैं एक बार फिर से आप देख सकते हो, यहाँ पर प्रोटोकॉल्स को फॉलो प्रॉपर नहीं किया गया, उसकी वजह से केसेस राइज हो रहे हैं। और लास्ट आर्टिकल है that is about truth about about asset monetization की जो अभी नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन, इसमें जो रिएक्शंस हमने देखे थे संडे वाले न्यूज़पेपर की Discussion में देखी थी, पी चिदम्बरम जी ने अपने कुछ ओपिनियन दिए थे इसको लेके, तो उनको काउंटर किया जा रहा है। तो कुछ पॉइंट है एक दो, वो देख लेंगे कुछ पॉइंट्स को, राइट। तो चलिए देखते हैं जितने भी एक दो आर्टिकल हमारे पास में डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है that is about terms of recovery. देखो इकोनॉमी की बात करें तो अभी फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 2021-22, that means अभी करंट फाइनेंशियल ईयर में फर्स्ट क्वार्टर जिसको हम अप्रैल जून बोलते हैं उसका डेटा रिलीज हुआ, जिसमें ये पता पड़ा है कि हमारी इकोनॉमी 20.1% से ग्रो कर गई है। पर सवाल ये है कि यहाँ पर ये कुछ भी सिनेरियो निकल के आ रहा है, क्या बिना दर्द के है, बिना कोई परेशानी के है? क्योंकि जब सेकेंड वेव जब हमने फेस की थी तो उसका जो पेन था वो लगातार अभी तक भी ख़त्म नहीं हो पाया, ठीक है। नॉर्मल टाइम्स की अगर बात की जाए तो ईयर ऑन ईयर हम कंपैरिजन करते हैं, जैसे पिछले साल के कंपैरिजन में आज के टाइम पे क्या आपकी ग्रोथ रेट है, जीडीपी में क्या वेरिएशन आया है, कितना कौन सा सेक्टर परफॉर्म कर रहा है, तो कंपैरिजन हमें स्टेट ऑफ इकोनॉमी के बारे में कुछ एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करने के लिए हेल्प करता है। बट रियल सेंस में अगर देखे जाए तो यहाँ पर आज का जो ये डेटा है जिसकी बात हम कर रहे हैं करंट फाइनेंशियल ईयर के फर्स्ट क्वार्टर की, इसमें कुछ डिस्क्रिपेंसीज हैं, कुछ स्टैटिस्टिकल डिस्टॉर्शन है। इसमें सबसे मेन है that is low base effect, क्योंकि 2020-21 के फर्स्ट क्वार्टर की बात करें तो फर्स्ट क्वार्टर जिसके कंपैरिजन में आज के इस क्वार्टर को देख रहे हो, मतलब 2021 एंड 2021-22, इसको आप देखो तो दोनों का कंपैरिजन आप फर्स्ट क्वार्टर का करोगे, जबकि 2021 that mean previous financial year का फर्स्ट क्वार्टर में Indian Economy 24.4% से कॉन्ट्रैक्ट कर गई थी, जबकि इसी माइनस के 24.4% को आप कंपेयर कर रहे हो करंट इन ग्रोथ से, तो आपको कितना ग्रोथ दिखा रही है 20.1%। तो ये अपने आप में यूँ लगता है कि बहुत ही ज़्यादा एनकरेजिंग है, Indian Economy बहुत ज़्यादा ट्रैक पर आ चुकी है। अब एक चीज़ और, क्योंकि पिछले साल तो हमें पता है कि नेशन वाइड लॉकडाउन लगा हुआ था, इस टाइम पे फर्स्ट क्वार्टर के टाइम पे इम्पोज किया गया था, फिर उसके बाद में वायरस ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी थी। पर हाँ, अभी जो फर्स्ट क्वार्टर गया है इसमें कोविड के केसेस बहुत थे, सेकेंड वेव का हमने सामना किया, पर इस केस में क्या था कि लोकलाइज्ड रेस्ट्रिक्शंस लगाई गई थी, ना कि नेशन वाइड लॉकडाउन। एक ये डिफरेंस आ गया, एक तो पूरे देश में पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को आप रोक दो और एक आप लोकल एडमिनिस्ट्रेशन को ये बोल दो जी कि आपके यहाँ पर केसेस कितने किस हिसाब से आ रहे हैं, उस हिसाब से आपने यहाँ पर जो मोबिलिटी है उस पर रेस्ट्रिक्शंस लगाओ। तो पॉइंट क्या आ जाता है कि जो पिछले साल का जो हमारा एक्सपीरियंस है उससे बिल्कुल डिफरेंट एक्सपीरियंस आज के टाइम पे। पिछली बार लॉकडाउन पूरा था, पिछली बार हमारी इकोनॉमी जो थी 24.4% तक कॉन्ट्रैक्ट कर गई थी सेम क्वार्टर में प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में, जबकि अब की बार लोकलाइज्ड रेस्ट्रिक्शंस थी, एकदम से लॉकडाउन नहीं लगाया गया था, राइट। तो ऐसे में हमारी ग्रोथ कितनी रजिस्टर होगी, 20.1%। तो देखो 20.1% ऑफ जीडीपी की अगर बात करें तो इसमें ओवरऑल देखो तो पिछले साल तो पेंडेमिक था, बट रियल सेंस में अगर देखा जाए तो हमें कंपैरिजन करना चाहिए 2019-20 से, जिस टाइम पे पेंडेमिक का कोई असर नहीं था, और आज की अगर इकोनॉमी कंपेयर करें तो पता पड़ता है कि हमारी जीडीपी 9% तक डाउन है। मतलब 2019-20 के फर्स्ट क्वार्टर में इंडियन जीडीपी की जो साइज थी ना, उसके कंपैरिजन में करंट क्वार्टर जिसकी हम बात कर रहे हैं अप्रैल जून क्वार्टर ऑफ 2021-22 करंट फाइनेंशियल ईयर के, वो 9% कम है 2019-20 के कंपैरिजन में। तो देखो अब हम अगर पिछले साल की बात करें ना तो pre Covid levels, that means कि जब कोविड आउटब्रेक हुआ था उसके पहले जो हमारी इकोनॉमी का स्टैंड था, ओके, वो या इकोनॉमी की साइज थी, उसको हमने अचीव कर लिया था। जो सेकंड हाफ था ना, that means आप मानो यहाँ पे कि अप्रैल से शुरू होता है तो अक्टूबर अक्टूबर नवंबर से बाद में आप देख सकते हो, नवंबर से मार्च तक, अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी जनवरी फरवरी एंड मार्च। तो ये सेकंड हाफ जो था 2020 अक्टूबर से लेकर के 2021 मार्च तक, उसमें हमें हमारी इकोनॉमी थोड़ा सा बाउंस बैक कर रही थी और प्री कोविड लेवल तक हमारा परफॉर्म आना शुरू हो गया था। पर उसका रिजल्ट क्या रहा, फिर बाद में आ गई सेकंड वेव। आपको पता है अप्रैल से इसको इस चीज़ को डिक्लेयर कर दिया था और फिर जो लोकलाइज्ड रेस्ट्रिक्शंस है वो लगानी शुरू कर दी, तो फिर से हमारी इकोनॉमी रुक गई। तो ये तो ओवरऑल हमने बात की। अब सेक्टरल ब्रेकअप्स की बात करें तो जीडीपी डेटा ये शो करता है कि अभी भी बहुत सारे कंसर्न्स हैं। चलो ये तो अच्छी बात है कि एग्रीकल्चर अभी भी अच्छा परफॉर्म कर रही है, बजाय इसके कि गाँव में केसेस बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। अब की बार सेकंड वेव में आपको पता है फर्टिलिटी रेट सबसे ज़्यादा गाँव में ही थी। ओके, सभी सेक्टर्स में देखा जाए तो वो इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो वैल्यू एडेड जो था वो ज़्यादा बेनिफिट किसको मिला है? Agriculture, electricity, gas, water supply, इनको तो देखो फिर भी कुछ ना कुछ इंक्रीमेंट मिला है जो कि प्री कोविड लेवल के कंपैरिजन में के लगभग लगभग पहुंचे हैं। पर दूसरी तरफ मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन की अगर बात करें, ठीक है, दोनों सेक्टर्स कॉन्ट्रैक्ट कर गए हैं, जहां पर जो अर्बन एरियाज में ज़्यादातर जॉब मिलती है, एम्प्लॉयमेंट मिलता है। फिर यह है कि थोड़ा बहुत देखो बाउंस बैक हुआ था, जैसे कि कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ को इनको रोका नहीं गया, इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट, ये सारी चीज़ें की गई। बट ओवरऑल देखा जाए तो 2019-20 के कंपैरिजन में जो प्री पेंडेमिक लेवल था उसके कंपैरिजन में अभी भी डाउन ही है। इसके अलावा लेबर इंटेंसिव जो इंडस्ट्री जैसे trade, hotels, transportation, communication sector, इनमें भी अभी तक गैप बढ़ता ही चला गया है। अभी भी जो ये सर्विस सेक्टर हैं जहाँ पर लेबर इंटेंसिव काम होते हैं, वहाँ पर अभी तक भी फुल फ्लेजेड जो अचीवमेंट होना चाहिए या फिर जो लेवल का इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होनी चाहिए वो नहीं हो रही है। फिर बात आ जाती है एक्सपेंडिचर साइड की, तो देखो प्राइवेट कंजम्पशन एक तो कि हम कितना खर्च करते हैं हमारा खुद की अर्निंग से एक एक इंडिविजुअल, और साथ में ग्रोस फिक्स्ड कैपिटल फॉर्मेशन कि कितना आपने इन्वेस्ट किया जिसके बेसिस पे नई कैपिटल फॉर्म हुई इकोनॉमी को बूस्ट करने के लिए, राइट। तो ऐसे में दोनों सिचुएशन में देख सकते हो कि जो ग्रोथ रेट है वो तो आपको ज़्यादा दिखाई दे रही है, ठीक है, पर यहाँ पर सवाल ये आ जाता है कि अभी तक भी हम 2019-20 के लेवल को सरपास करें उसमें थोड़ा टाइम लगेगा। इसके अलावा दूसरी जो अगर बात करें तो इसमें पॉइंट आ जाता है कि केवल एक्सपोर्ट है ना वो ही एक ऐसा पॉइंट बन जाता है जहां पर थोड़ा सा हमें एक, एक कहता है ना सिल्वर लाइन है वो शो हो रही है कि एक्सपोर्ट है वो 2019-20 का जो लेवल था उसको क्रॉस कर गया है। तो देखो पॉइंट इतना आता है कि सेकंड वेव धीरे धीरे हट रही है, लॉकडाउन रेस्ट्रिक्शंस है वो भी ईज आउट होती चली जा रही हैं, फ्रीक्वेंसी है वो भी लगातार बढ़ती चली जा रही है। जैसे कि आप सर्विस सेक्टर की बात करो, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की बात करो, तो इसके लिए देखो न्यूमोरा इंडिया के द्वारा जो बिजनेस रिडम्पशन इंडेक्स है वो रिलीज किया जाता है, तो उसमें अभी 102.7 इंडिकेटर आ रहा है, ठीक है, जो कि अगस्त 29 को, अगस्त 29 का डेटा है ये, जबकि मई में ये कितना चल रहा था जब सेकंड वेव जो थी वो पीक पे थी, उस टाइम पर इसका business redemption index which is which is being released by the Nomura India, उस टाइम पे हमारा इंडेक्स चल रहा था 60.2। तो ये चीज़ें देख सकते हो कि हाँ इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है वो थोड़ी बढ़ रही है।
प्री पेंडेमिक लेवल की तरफ हम बढ़ रहे हैं, पर कुछ कंसर्न के कॉजेस भी हैं। एक तो जीडीपी डेटा है क्वार्टरली। अब क्वार्टरली डेटा में देखो इनफॉर्मल इकोनॉमी के बारे में आप ज़्यादा कवरेज नहीं लेते हो। दूसरा एमएसएमई सेक्टर जो कि लगातार बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना कर रहा है, बहुत सारी कोशिशें भी की गई है गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, जैसे कि प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स दे दी, ठीक है, तो उन चीज़ों के बावजूद भी अभी एमएसएमई इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा और साथ में जो सबसे ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट है वो इनफॉर्मल सेक्टर में ही है हमारे, तो उसको कवरेज नहीं मिल रहा है। तो एक तो कंसर्न की वजह ये है कि कवरेज प्रॉपर नहीं है इकोनॉमी का क्वार्टर के बेसिस पे अगर हम एनालिसिस करें। नंबर टू, हाउस होल्ड डिमांड है वो अभी भी रुकी पड़ी है, प्रॉपर कैपेसिटी यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट देखो वो अभी तक भी आप नहीं अट्रैक्ट कर पा रहे हो। गवर्नमेंट की एबिलिटीज़ की बात करें इन्वेस्टमेंट में या खर्चा करने में तो वो भी इतनी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि वही बात है रेवेन्यू या फिर रेवेन्यू से पैसा इकट्ठा नहीं हो रहा है, खर्चा ज़्यादा करने की ज़रूरत है, इकोनॉमी बिल्कुल रुकी पड़ी है, बूस्ट देने की ज़रूरत है, बूस्ट देने के लिए सरकार को चाहिए पैसा, तो मजबूरन फिर बाद में एसेट मोनेटाइजेशन पाइपलाइन जैसी कामों पर फोकस करना पड़ता है। एक्सपोर्ट है ना वो देखो थोड़ा बहुत फिर भी एक फिलिप देता हुआ दिखाई दे रहा है कि हाँ एक शुरुआत, एक पुश दे देगा, पर सवाल यह आ जाता है कि जी अभी तक भी जो वैक्सीन की पेस है वो बहुत स्लो है, उसको हमें बढ़ाने की ज़रूरत है और डर ये वो लगा हुआ है कि थर्ड वेव ना आ जाए। तो ये अभी फ़िलहाल सिचुएशन है हमारी इकोनॉमी की, जिसके बारे में कुछ डर भी, कुछ पॉजिटिव्स भी, कुछ हमारा बैकग्राउंड क्या रहा उससे भी हमने कंपेयर किया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is about lost lessons. देखो ऑलमोस्ट आप देख सकते हो कि डेढ़ साल बाद में स्कूल्स फिर से खुलने की बात हुई है आज से, और कोविड नाइन्टीन केसेस हैं उनमें नंबर्स में भी डिक्रीमेंट है और वैक्सीनेशन भी है वो थोड़ा सा बढ़ा है, और बहुत सारे स्टेट्स हैं वो स्कूल्स को रीओपन कर रहे हैं। अब ये अपने आप में इनॉर्मसली मतलब वाकई में वेलकमिंग कदम है ये, बट आप देखो स्कूल्स को आपने मार्च 2020 में बंद किया, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जैसे आया, और स्टूडेंट्स और टीचर्स को आपने बिल्कुल डीप क्राइसिस में पुश कर दिया, और जितना ज़्यादा क्राइसिस स्टूडेंट्स एंड टीचर्स ने फेस किया उतना शायद ही किसी ने किया होगा। सेंटर की जो शॉर्ट साइटेडनेस थी जिसमें कि उन्होंने जो फ्रंट लाइन वर्कर्स की कैटेगरी थी उसमें टीचर्स को इंक्लूड नहीं किया, और उसका खामियाजा भुगतना पड़ा है पूरे स्कूलिंग सिस्टम को। अब आप यहाँ पर ओवरऑल देख सकते हो रिजल्ट क्या रहा कि जो बच्चे स्कूल कंटिन्यू जा रहे थे, जैसे ड्रॉप आउट्स बहुत ज़्यादा हो गए, स्कूल में जो एनरोलमेंट थे वो छोड़ छोड़ के चले गए। दूसरा जो मार्जिनलाइज सेक्शन है, वीकर सेक्शन से जो लोग बिलोंग करते हैं, जिनके पास में स्मार्टफोन नहीं है, इंटरनेट नहीं है, उनको एजुकेशन एक्सेसिबिलिटी नहीं थी, तो उन्होंने देखो इमरजेंसी लाइक सिचुएशन का सामना किया है। और आप फिर बोर्ड एग्जाम्स की बात आ जाती है और बोर्ड एग्जाम के अंदर भी आपने कैसे जैसे करवा करके जिन लोगों के क्लास टेस्ट हो रखे थे उसके बेसिस पे आपने कैलकुलेशन करा दी। अब आप रिजल्ट देखो 99, 100% ऐसे स्कोर्स बन रहे हैं जहां पर फिर जो इवैल्यूएशन सिस्टम है उस पर सवाल आ जाता है। फिर हायर एजुकेशन में उनको एंट्रेंस मिले जबकि उनके स्कोर तो 99% है और एक्चुअल में उनकी परफॉर्मेंस अगर देखी जाए स्टूडेंट्स की तो वो बहुत ही पुअर है। वजह क्योंकि क्लासेस रेगुलर नहीं रही, राइट। तो गवर्नमेंट देखो बहुत कम अटेंशन दे पाई थी एजुकेशन के कैटास्ट्रॉफ को और ये वाकई में बहुत नुकसान वाली बात है। बहुत सारी बातें निकल के आई थी कि वो देश कैसे ग्रो करेगा जहाँ पर शराब की दुकानें पहले खुलती हैं और स्कूल्स अभी भी बंद पड़ी हैं। ये बहुत बड़ा सवाल था अपने आप में। तो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी की रिपोर्ट के हिसाब से देखें तो लगभग 320 मिलियन चिल्ड्रन ऐसे हैं इंडिया में जो कि क्लासरूम में पिछले एक साल से गए तक नहीं हैं। तो ये आप सिचुएशन समझ सकते हो कि हमारे एजुकेशन सिस्टम को कितना ज़्यादा हार्म पहुंचाया है इस कोविड नाइन्टीन ने, राइट। और उसके बाद में फिर आप देख सकते हो जो लॉकडाउन लगाया उसके बाद में, और रही सही में जो फ्रंट लाइन वर्कर्स थे उनकी कैटेगरी में टीचर्स को इंक्लूड आपने नहीं किया, तो उनकी आपने हेल्थ केयर नहीं ध्यान रखी, तो वैसे वो रिस्क सम था, तो वैसे स्कूल्स नहीं ओपन हो पाई। फिर आपने ये कहा कि जी डिजिटल क्लासरूम प्लेटफॉर्म पे चले जाओ। अजी आप एक हफ्ते के अंदर एक मैसेज डाल देते हो, फिर उसके बाद में एजुकेशन की बात कर रहे हो, वो भी व्हाट्सएप के थ्रू, तो क्या है एक्चुअल में एजुकेशन हो रही है? तो उससे तो बढ़िया उन बच्चों के पास में आ, जो स्टडी मटेरियल उसके बेसिस पे ही उन्होंने कुछ कर लिया। आपने ऑनलाइन क्लासेस की बात की, तो एक चीज़ बताओ, इसमें तो वन वे डिजिटल लर्निंग थी, जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं, जो वो जैसे मैं अभी यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ, तो वो चीज़ आपको समझ में आए या नहीं आए, मैंने तो बोल दिया। तो अब चलो आप तो बड़े हो, आप कमेंट कर दोगे कि सर ये चीज़ ऐसे कैसे हुई, पर वहाँ पर छोटे बच्चे कैसे कमेंट करेंगे, राइट। तो ऐसे में जो फिजिकल क्लासरूम है उसका सब्सटीट्यूट कोई भी डिजिटल लर्निंग आप नहीं ला सकते। हाँ, कॉम्प्लीमेंट किया जा सकता है, सप्लीमेंट किया जा सकता है कि जैसे कोई कंटेंट आपको क्लासरूम में फिजिकली समझ में नहीं आया तो हाँ वो आप ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हो, पर आप हंड्रेड परसेंट रिप्लेस कर दो वो एक अपने आप में गलत पॉलिसी हो जाती है। चाहे टीचर्स हो चाहे एजुकेशनिस्ट हो, हर कोई स्कूल की ये स्कूलिंग में जो गैप आया ना लर्निंग को लेकर के, इसको लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्न है। और ये देखो फॉर्मिडेबल है, हम इसको बिल्कुल भी हटा नहीं पाएंगे ज़िंदगी भर। अभी देखो एक स्टडी कैरी आउट कैरी आउट की गई थी अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के द्वारा, जिसमें एविडेंसेस ये आए हैं कि अभी जो बच्चों की जो आप कह सकते हो ना अंडरस्टैंडिंग, चाहे लिंग्विस्टिक अंडरस्टैंडिंग हो, मैथमेटिकल कैलकुलेशन एबिलिटीज़ हो, ये जो प्रीवियस क्लास से उन्होंने जंप करके अभी नेक्स्ट में पहुंचे हैं तो प्रीवियस क्लास के लेवल तक भी उनकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं आ रही है, राइट, जहां पे उन्होंने 99, 100, 100 स्कोर किया है।
92% स्टूडेंट्स ऐसे हो चुके हैं, इस स्टडी के बेसिस पे पता किया गया कि 92% स्टूडेंट्स का ये हाल है कि उनकी एक जितनी भी उनको लैंग्वेज आती है उनमें से कोई एक स्पेसिफिक वन लैंग्वेज आप उठा लो, उसमें अंडरस्टैंडिंग उनकी खत्म हो गई है। 82% स्टूडेंट्स का हाल ये है कि वो स्पेसिफिक मैथमेटिकल एबिलिटीज़ को जो कि प्रीवियस क्लासेस से उन्होंने लर्न की थी वो उनकी मिस हो चुकी है। तो ये चीज़ें क्लियर होती है कि वाकई में जो बच्चों की ज़िंदगी में स्कूल में जाकर के जो लर्निंग प्रोसेस था वो बिल्कुल ख़त्म है, और एक जो सोशल एंड इमोशनल कॉन्ट्रैक्ट बनता है जिसमें दोस्त बनाते हैं, सोशल स्किल्स आती है कि कैसे मैनेज करते हैं एक दूसरे को, वो भी मिसिंग है। तो देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये एजुकेशन सिस्टम को उठानी पड़ी है। इसके अलावा न्यूट्रिशनल वैल्यूज़ को मेंटेन रखने के लिए integrated child development scheme I C D I C D S के तहत, या फिर आप देखते हो मिड डे मील स्कीम जिसमें क्या बनता है, गरम पका हुआ खाना स्कूल्स में गरीब परिवारों के बच्चों को मिलता है, तो उस चीज़ से क्या हो जाता है कि उन बच्चों को न्यूट्रिशियस फूड भी मिलता है। तो वहाँ पर वो भी प्रॉब्लम हो गई, क्योंकि जैसे हमें पता है कि वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा स्टंटिंग एंड वेस्टिंग के अगर केसेस हैं तो वो इंडिया में। स्टंटिंग का मतलब मैं आपको बता चुका हूँ कि उम्र के हिसाब से बच्चे की हाइट कितनी निकल रही है, वेस्टिंग का मतलब हो गया हाइट के अकॉर्डिंग बच्चे का वेट क्या है। तो स्टंटिंग तो अपने आप में ये मानो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक साबित हो सकता है। वजह कि स्टंटेड कोई भी बच्चा होगा, इसका मतलब कि उस बच्चे को प्रीवियसली या फिर अपनी लाइफ स्पैन में न्यूट्रिशियस फूड नहीं मिला, इसकी वजह से उस बच्चे की हाइट नहीं निकल पाई, राइट। इसके अलावा मोस्ट वल्नरेबल सेगमेंट की अगर बात करें तो वहाँ तो हाल ही बहुत बुरा है, जहाँ पर बच्चों को बेचारों को एजुकेशन से निकाल दिया, ड्रॉप आउट करा दिया, या तो उनको चाइल्ड लेबर में लगा दिया, या फिर उनकी चाइल्ड मैरिज कर दी। तो ये चीज़ें क्या है, रियलिटी है। और आप देखो ये चैलेंजेस है ना, ये डॉन्टिंग है, डिस्करेजिंग है, और इनको हमें टैकल करने में बहुत टाइम लगेगा। अब एक तरफ तो आप सोशल डिस्टेंसिंग प्रोटोकॉल्स की बात करते हो, अब दूसरी तरफ जो स्कूल से बच्चे ड्रॉप आउट हो गए हैं उनको आप कैसे एजुकेशन सिस्टम में लेकर के आओगे, उसके लिए क्या करना होगा, ब्रिज कोर्सेज कंडक्ट कराओ, नहीं तो ये जो गैप क्रिएट हो गया ना स्कूलिंग के अंदर, ये हमेशा उन बच्चों की ज़िंदगी के ऊपर इम्पैक्ट डालेगा। तो हमें स्किल्स को रिस्टोर करने की ज़रूरत है इन ब्रिज कोर्सेज के बेसिस पे, जिससे कि बच्चों के अंदर कॉन्फिडेंस आए। स्कूल्स में आप निम्बल सॉल्यूशंस तैयार रखो, ऐसा नहीं वही बात है कि आप टॉप डाउन अप्रोच के ऊपर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कोई प्लान बनाया, government of Rajasthan, government of Haryana ने कोई प्लान बनाया और उनको स्कूल्स पे थोप दिया। अच्छा, आप स्कूल को ऑटोनॉमी दो ना कि आप अपने हिसाब से प्लान बनाओ और उसके अंदर ये ये गाइडलाइंस है, इनको इन कीवर्ड्स को आप ध्यान में रखना है, ठीक है, तो फिर वो उस हिसाब से अच्छा रहता है।
तो अर्जेंट नीड है कि अभी आप चलो नाइन टू ट्वेल्थ वाले बच्चों को तो अभी बुलाने की बात कर रहे हो, पर प्राइमरी स्कूलिंग के जो स्टूडेंट्स हैं उनको भी आप फिजिकल क्लासरूम्स में लेकर के आओ। आप इनको इग्नोर नहीं कर सकते हो, नहीं तो फिर बाद में आपको इंटर जनरेशनल जनरेशनल लर्निंग के लॉसेस का सामना करना पड़ेगा। क्योंकि आज अगर बच्चे की नींव ही अच्छी नहीं है तो आने वाले टाइम की जो लर्निंग होगी हायर एजुकेशंस में, तो वहाँ पर वो वीक फील करेंगे। तो गवर्नमेंट को देखो top down demo technocratic solutions हैं, इनको तो रोकने की ज़रूरत है और स्कूल्स को आगे पुश करने की ज़रूरत है कि आप अपने हिसाब से डिज़ाइन करो कि आप किस तरीके से कोविड सिचुएशन को देखते हुए अपने खुद की प्लान करोगे और एजुकेशन देना चाहोगे बच्चों को, जिससे कि उनकी हेल्थ भी रिस्क में ना जाए और उनकी एजुकेशन भी आए। बट वही बात है, होता है क्या वो देखने वाली बात है। अब शुरू तो हुआ कम से कम, बट वो थर्ड वेव वाला डर जो ऊपर हमने किया था वो अभी भी बना हुआ है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है A Happier School. देखो समग्र शिक्षा स्कीम 2.0 अभी 4 अगस्त को लॉन्च हुई है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अप्रूवल दिया है। तो ये आर्टिकल लिखा है देखो अनीता करवल ने। देखो लगभग 293 ट्रांसफॉर्मेटिव पैराग्राफ्स की अगर बात की जाए नेशनल एजुकेशन पॉलिसी डॉक्यूमेंट में, तो वो एसोसिएटेड थे स्कूल एजुकेशन से, पर्टिकुलरली स्कूल एजुकेशन से, और उसमें मेन जो 86 थे वो रिलेटेड थे रीवैम्प्ड समग्र शिक्षा 2.0 स्कीम। समग्र शिक्षा का मतलब आपको पता पड़ गया कि सबको एजुकेशन अपॉर्चुनिटी देना, इंक्लूसिव एजुकेशन अपॉर्चुनिटीज आप क्रिएट करना चाह रहे हो। तो गवर्नमेंट ने फोर्थ ऑफ अगस्त को इसको अप्रूवल दे दिया है। अब आप देखो कि एक लड़की का वीडियो आता है, वैसे तो रिसेंटली बोला इन्होंने, अब टाइम तो बहुत हो गया, वो कश्मीर की एक स्टूडेंट थी, मोदी जी आप वो देखा होगा आपने वो छोटी बच्ची का वीडियो जिसमें था कि मोदी जी आप ये स्कूल का बर्डन है ये रिड्यूस करो, मैं इतना क्लास लेती हूँ इस तरीके से बैक टू बैक मुझे टाइम ही नहीं मिलता है और फिर बाद में पक जाते हैं, समथिंग वो बताया था उन्होंने। तो उसमें क्या था कि आप ऑनलाइन एजुकेशन दे रहे हो उसके बावजूद इतना बोरिंग आपका कैरिकुलर है, या फिर जो शेड्यूल है, टाइम टेबल है डेली का, वो बहुत ज़्यादा मोनोलॉग हो जाता है, आप कह सकते हो कि मोनोटोनस हो गया, ठीक है। तो उसका असर यहाँ पर देखने को मिल रहा है समग्र शिक्षा में। समग्र शिक्षा का मतलब हो गया होलिस्टिक एजुकेशन, जिसमें एक बच्चा जॉयफुली एजुकेशन लेता चला जाए। अब आप देखो फिजिकल, सोशल, इमोशनल, मेंटल, ये चारों तरह तरीके की वेलबींग अगर आपको इंश्योर करनी है ना, तो एक बच्चे को लर्निंग के साथ साथ में उनको एंजॉय करवाने की और एक पैटर्न हमें तैयार करने की ज़रूरत होती है। अब ये जो वर्जन है समग्र शिक्षा अभियान का 2.0, तो स्कीम फोकस कर रही है कि बच्चों को रिटेन किया जाए स्कूल में, उनको एक्सेसिबिलिटी दी जाए जो भी रिसोर्सेज है वो, साथ में उनकी जो फाउंडेशनल रिक्वायरमेंट्स हैं उनको स्ट्रेंथन किया जाए। इक्विटी और इंक्लूसिवनेस, ऐसा नहीं कि गरीब बच्चे को बाहर रखा जा रहा है, अमीर का बच्चा स्कूल में जा पा रहा है, या फिर जो, अ, कास्ट सिस्टम के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन है या क्लास सिस्टम के बेसिस पे डिस्क्रिमिनेशन है, वो नहीं होना चाहिए। इंक्लूजन ज़्यादा से ज़्यादा होना चाहिए।
एजुकेशन का स्टैंडर्ड एंड क्वालिटीज इंप्रूव होनी चाहिए। जो हॉलिस्टिक कैरिकुलम है, अब हॉलिस्टिक इसलिए बोला जा रहा है कि एक बच्चे का वेलबींग आप इंश्योर करो, स्पोर्ट्स में भी पार्टिसिपेशन होना चाहिए, एसएसटी से रिलेटेड जो भी है, मान लो कि स्कूल के अंदर आप कोई इवेंट ऑर्गेनाइज करवा रहे हो तो बच्चों को एक टीम वर्क दो। इमोशनल, इमोशनल का मतलब हो गया कि कोई ऐसी एडवर्स सिचुएशन आ गई तो उसमें वो कैसे टैकल करेंगे कोई भी सिचुएशन में, और मेंटली उनको स्ट्रांग बनाओ। तो उसके लिए हमें काम करना बहुत ज़रूरी है। देखो इसके अंदर सारे stakeholders including teachers, parents and students themselves, और उसके अलावा जो टेक्नोलॉजिकल इंटीग्रेशन है वो अगर दे दिया जाए तो उसका पुश उनको डेफिनेटली हेल्प करेगा। अब देखो 25 करोड़ के लगभग स्टूडेंट्स हैं जिनकी एज है 6 से 18 साल की, अगर इंडिया में अराउंड अगर एस्टिमेट लगाया जाए तो। तो इसमें पहली चीज़ आ जाती है कि उनको अफोर्डेबल क्वालिटी एजुकेशन दी जाए, और स्कीम इसी चीज़ पर ध्यान दे रही है जिसमें मेन फोकस है बेसिक स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर पे। देखो वैसे तो राइट टू एजुकेशन एक्ट 2009 उसके बेसिस पे इन चीज़ों को प्रॉपर किया गया था कि स्कूल्स में एडमिशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा किया जाए और एलिमेंट्री एजुकेशन को तो एटलीस्ट प्रोवाइड किया जाए। वैसे आपको पता होगा कि article 21 A of Indian constitution right to education ये भी एनविसाज करता है कि एलिमेंट्री एजुकेशन तो स्टेट अपने हिसाब से फ्री ऑफ कॉस्ट अवेल कराएगा। तो first time pre schooling infrastructure पर ध्यान दिया जाएगा। यहाँ तो एडमिशन की बात ही की गई थी राइट टू एजुकेशन में, पर अब क्या है, चाहे मतलब चाहे वो गवर्नमेंट स्कूल हो चाहे प्राइवेट स्कूल हो, अब क्या कर दिया कि प्री स्कूल इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट है, चाहे वहाँ पर लेबोरेटरीज ही क्यों ना हो, वहाँ पर भी उनके लिए भी इस समग्र शिक्षा स्कीम 2.0 के तहत फंडिंग दी जा रही है। इसके अलावा क्लास 8 टू 10 के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी जिससे कि बच्चे स्कूल को छोड़ के ना जाएं। फिर इसके अलावा 16 टू 19 ईयर्स और ईयर्स ओल्ड स्टूडेंट जो स्कूल नहीं आ सकते, जिनके ऊपर इकोनॉमिकल कुछ प्रेशर है उनकी फैमिली की वजह से, तो उन बच्चों के लिए ओपन स्कूल सिस्टम का प्रोविजन भी समग्र शिक्षा 2.0 के तहत किया गया है। इसके अलावा फिर आगे प्री स्कूल स्टेज से लेकर के जो मेन फोकस है वो है लर्निंग पे, कि कैसे भी करके बच्चा लर्न करे, चाहे स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करे, चाहे क्लास में मैथ्स पढ़े, साइंस पढ़े या लेबोरेटरीज में कोई भी प्रैक्टिकल परफॉर्म करे। साथ में उनके पास में रीडिंग एबिलिटीज़, राइटिंग कैपेबिलिटीज़ और कम्युनिकेशन की जो स्किल्स हैं वो इंप्रूव होनी चाहिए मैथमेटिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के साथ साथ में। देखो एक प्रोग्राम है that is Nipun Bharat mission, उसमें मेन फोकस है कि फाउंडेशनल लिटरेसी और न्यूमरेसी। दैट मीन्स आप देखो हमारे यहाँ पर एजुकेटेड किसको बोलते हैं, एक इंडिविजुअल जिसकी 7 साल की उम्र हो और जिस बच्चे को लिखना, पढ़ना और समझना आए, समझ गए, और मैथमेटिकल कैलकुलेशन कर ले बेसिक, उसको आप एजुकेटेड बोल दोगे, राइट। अब 7 साल से उम्र में ज़्यादा कोई भी है और ये अगर परफॉर्म नहीं कर पा रहा चीज़ें तो अनएजुकेटेड हो गया, और 7 साल से कम के बच्चे को हम वैसे ही एजुकेटेड नहीं मानते हैं क्योंकि तब तक वो बेसिक न्यूमरेसी, बेसिक जो फाउंडेशनल लिटरेसी है उनमें वो अवेल नहीं होती। तो देखो आप देख सकते हो ये जो निपुण भारत मिशन है ना, ये फर्स्ट टाइम एक कॉम्पोनेंट बनकर के आ रहा है नई समग्र शिक्षा स्कीम के तहत। ये बड़ी इंपॉर्टेंट फैक्चुअल चीज़ हमें मिल गई है, प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है। अब आप देखो कि जो छोटे बच्चे हैं प्री स्कूल में, उनको टॉयज़ के साथ में प्ले करते करते फिर टीचिंग एंड लर्निंग प्रोसेस को आप इस तरीके से इंटीग्रेट करो जिससे कि वो बच्चा खेलता खेलता सीखे, और ये चीज़ें आप प्ले स्कूल में देख भी सकते हो। इसमें आप देखो कि लोगों का एंगेजमेंट हो, कम्युनिटी में अगर पार्टिसिपेशन होता है ना तो उसका बहुत असर मिलता है, क्योंकि एजुकेशन में एजुकेशन कोई एक ये तो है नहीं कि स्कूल की चार दीवारों के अंदर ही आप सीखते हो। एजुकेशन तो आप अपने घर पे भी लेते हो, अपनी सोसाइटी में भी लेते हो, जहाँ कहीं पे भी कुछ लर्निंग प्रोसेस आपको कहीं कुछ एक्टिविटी होती दिखती है तो बच्चा डेफिनेटली उसको ग्रास्प करता है। ऑब्जेक्ट्स के बेसिस पे काम हो, रिप्रेजेंटेशन हो, बच्चों को एक कॉन्टेक्स्ट मिलना चाहिए कि मैं क्यों लर्न करूं, है कि नहीं। अब आजकल के बच्चे तो वैसे भी सवाल करते हैं कि क्यों भाई, why should I do this, तो वो आंसर उनके पास में होना चाहिए। तो प्ले बेस्ड लर्निंग होगा तो वो देखो आप कॉग्निटिव लर्निंग उनकी बहुत होगी, इंटेलिजेंस जो आईक्यू लेवल है उनका वो राइट लेवल राइज होगा, लिंग्विस्टिक कमांड बढ़ेगी, थिंकिंग एबिलिटीज, जब पांच जनों के अंदर एक इंडिविजुअल बैठता है तो वो बंदा, वो बच्चा एक आउटस्टैंडिंग, अ, स्टेटमेंट्स देता है, उसकी बातें सुनो, उसके आप ओपिनियन सुनो, तो वो अपने आप में सोचता है, कुछ करने की कोशिश करता है, थिंकिंग एबिलिटीज बढ़ती है, कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव होती है, और साथ में कोलैबोरेशन का जो बिहेवियर है वो आना शुरू हो जाता है। साइकोमोटर स्किल्स कि किस तरीके से मैं मेरे मूड को एडजस्ट करूं, बहुत गुस्सा हूं उसके बावजूद बहुत जने मेरे साथ में बैठे हैं तो मेरी वजह से दूसरों का दिमाग खराब ना हो, तो उसको साइकोमोटर स्किल्स, that means आप अपनी जो साइकोलॉजी है उसको कंट्रोल करके रखो। ये बच्चों को ये चीज़ें लर्निंग के बेसिस पे होनी चाहिए। देखो जेंडर रिलेटेड इंटरवेंशन, जिसमें सीधी सी बात है कि जी लड़कियों को बिल्कुल पीछे ना छोड़ा जाए, तो इसके लिए देखो ये जो समग्र शिक्षा 2.0 स्कीम है, इसमें कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, जिसमें क्लास ट्वेल्थ तक की बच्चियों को एनकरेजमेंट देने के लिए सैनिटरी पैड्स अवेलेबल कराए जा रहे हैं। इंसिनरेटर्स, that means कि कोई ग्रै-, अ, बहुत सारा कचरा पड़ा है तो कचरे को वहाँ पर इकट्ठा करके और फिर बाद में बर्न करने की फैसिलिटीज़ हो। सेकंड डिफेंस ट्रेनिंग कंपोनेंट वो तैयार किया जा रहा है। सेल्फ डिफेंस, सेल्फ डिफेंस का क्यों, आजकल आपको पता है कितने केसेज आते हैं कि लड़कियों के साथ में एट्रोसिटीज हो रही है, तो वो खुद को प्रोटेक्ट कर सकें। तो इसमें आप देखो ग्रे-, ग्रेड 6 से 12, छठी से लेके 12वीं तक की बच्चियों को सेल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग दी जाती है कि आप कैसे अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हो। अब आप देखो इसके अलावा प्री स्कूल से 12वीं क्लास तक की अगर बात करें तो सेपरेट अमाउंट ऑफ स्टाइपेंड और स्कॉलरशिप्स की फैसिलिटीज और अवेल कराई जा रही है। इससे क्या होगा कि उन स्टूडेंट्स को, उन लड़कियों को जो भी एड एंड अप्लायंसेस की रिक्वायरमेंट है वो लर्न, मतलब परचेज कर सके और अपनी रिक्वायरमेंट पूरी कर सके। तो जेंडर सेंसिटाइजेशन भी हो गया। अब आ जाओ आप फिजिकल पर्सन विद डिसेबिलिटीज, अब हमारे यहाँ पर 21 काइंड ऑफ डिसेबिलिटीज आइडेंटिफाइड है person with disability act of 2016 में। पर प्रॉब्लम ये आती है कि क्लासरूम में बहुत सारे बच्चे बैठते हैं तो कई तो ऐसी डिसेबिलिटीज हैं जिनके बारे में पता ही नहीं पड़ता कि उन बच्चों में कौन सी डिसेबिलिटी है। तो इसके लिए क्या किया जा रहा है, एक पेडागॉगिकल रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए समग्र शिक्षा स्कीम के तहत ही ब्लॉक लेवल पे कैंप्स लगाए जाएंगे, जिसमें कि बच्चों के साथ में इंटरेक्शन होगा और उससे ये आइडेंटिफाई किया जाएगा कि किसी कौन बच्चा तो नॉर्मल है और कौन फिजिकली डिसेबल्ड है। जैसे कि हमारे यहाँ पर 21 काइंड ऑफ डिसेबिलिटीज आइडेंटिफाइड है, उनमें से कौन सी वहाँ पर रिलाई कर रही है। इसके अलावा स्पेशल एजुकेशन एजुकेटर्स हैं, उनको ट्रेन किया जाएगा कि उन डिसेबल्ड बच्चों को ज़्यादा फोकस देकर के पढ़ाया जा सके और ब्लॉक रिसोर्स सेंटर्स हैं वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा रिसोर्सेज अवेल कराए जाएं। ठीक है, इस तरीके से होम बेस्ड स्कूलिंग को भी प्रमोट करना, और इससे क्या होगा कि डिसेबिलिटीज़ को आप इग्नोर कर पाओगे। एजुकेशन में या लर्निंग प्रोसेस में डिसेबिलिटी कहीं पर कोई हार्म बने तो वो चीज़ मुश्किल हो जाती है। इसके अलावा क्वालिटी और स्टैंडर्ड की अगर बात करें तो ये दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, और इसी चीज़ को ध्यान रखते हुए दीक्षा, आईसीटी लैब, इसी तरीके के जो बहुत सारे डिजिटल इनिशिएटिव्स हैं वो काम कर रहे हैं। जैसे साइंस लैब्स हो गया, टीचर लर्निंग मटेरियल है वो अवेलेबल हो जाना। इसके अलावा कैरिकुलर या पेडागॉजिकल जो रिफॉर्म्स हैं वो लेकर के आना, पेडागॉजिकल मतलब एजुकेशन से रिलेटेड जो भी आपको रिफॉर्म्स लेकर के आने हैं वो, टिंकरिंग लैब जहाँ पर आप इनोवेटिव मैनर में काम करो, कुछ भी आपके पास में रिसोर्सेज है, जैसे कि आप देखो छोटे बच्चों को आप कुछ ला के दे दो, थर्माकोल के पैक्स ला करके दे दो, कलर पेंट ला करके दे दो, फिर उनको बोलो कि आप कुछ इनोवेटिव बनाओ, तो वो अपने हिसाब से कुछ बनाएंगे और, और कोई ना कोई उनको सक्सेस मिलेगी। ठीक है, एक हॉलिस्टिक प्रोग्रेस कार्ड हो जिसमें आप ये देखो कि बच्चे ने कितना टाइम अटेंड किया, क्या किया उसने, क्या एक्टिविटीज़ थी, कल के कंपैरिजन में आज की क्या परफॉर्मेंस थी। मतलब आप एकदम पॉइंट टू पॉइंट अगर आप एनालिसिस करोगे तो बच्चा इंक्रीज करेगा डेफिनेटली। ठीक है, स्कूल कॉम्प्लेक्सेस में आप देखो एफिशिएंट स्कूलिंग होती है कि नहीं। इसके अलावा आप शिफ्ट करो किस तरफ, competency based education, competency based, यहाँ पर हम रोट लर्निंग पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। तो ज़रूरत किसकी है कि भाई मार्केट में अभी जैसे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की बात भी करें तो क्या इंडस्ट्री की डिमांड है, कैसे एक बच्चा अपने आप को कॉम्पिटेंट बना सकता है जिससे कि वो जब अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर ले तो उसके बाद में उसको बेरोजगारी का सामना ना करना पड़े। अब यहाँ पर एक प्रोविजन हो रहा है वो ये कि खेलो इंडिया कॉम्पिटिशन्स में जो स्कूल्स का पार्टिसिपेशन होता है ना, जिसमें अगर कोई भी स्कूल अगर दो मेडल या ज़्यादा लेकर के आती है तो उनको पच्चीस हज़ार रुपये तक का ग्रांट देने की बात की जा रही है। अब ये देखो आइडिया जो है वो अंडर प्रोसीडिंग या अंडर कंसिडरेशन है, टाइम बताएगा क्या होता है, बट हाँ एनकरेजिंग है। कैपेसिटी बिल्डिंग फोकस किस पे करो आप, टीचर्स की ट्रेनिंग के साथ साथ में जो आप स्टेक होल्डर्स हैं, जैसे कि सोसाइटी में भी आप टाइम टाइम पे गाइडलाइंस बताते रहो, ठीक है।
जैसे ये होता है ना कि आप सोसाइटी में आ जाओ, जैसे टीचर्स की ही कोई कॉन्फ्रेंस बुला दी और वहाँ पर सब लोगों को इकट्ठा कर लिया, जी आ जाओ सारे आपके कम्युनिटी के लोग और आप अपने बच्चों को ये ये चीज़ इस तरीके की एक्टिविटीज़ से करने से रोको या फिर ये आप प्रमोट करो, ठीक है। इसमें आप क्या कर सकते हो, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी है उसके मेंबर्स पार्टिसिपेट कर सकते हैं, पेरेंट्स हैं या टीचर्स जो पेरेंट टीचर अपॉइंटमेंट है या फिर जो एंगेजमेंट है उसको आप इंक्रीज कर सकते हो। इससे इसके अलावा इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेंथन करो, जैसे कि state council for education research and training S C R Ts हैं, उनके अंदर कैरिकुलाइज तरीके से डिज़ाइन हो जिससे कि बच्चा रियलिस्टिक मैनर में लर्न करे। District institution, educational training block, cluster, मतलब हर एक लेवल पे आप इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करो। सभी स्टेट्स को और सभी यूटीज़ को इस पे काम करने की ज़रूरत है और इसी के लिए गाइडलाइंस ऑलरेडी जारी भी की जा चुकी है, डिक्लेयर की गई है इसी समग्र शिक्षा 2.0 स्कीम में। इसी के अलावा हमें जॉय को इन्फ्यूज़ करने की ज़रूरत है हर एक स्टेज पे, क्योंकि आप केवल और केवल वही चीज़ें आप पढ़ा तो रहे हो सोसाइटी के बारे में और आपने बंद कर रखा है एक रूम के अंदर और उस रूम में बैठे बैठे पूरे दिन सुबह से शाम तक उसी रूम में ब्लैक बोर्ड पे लिख करके एसएसटी पढ़ा रहे हो, उसी ब्लैक बोर्ड पर आप मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, पर उन चीज़ों को अगर रियल लाइफ से इंटरेक्ट करना शुरू कर देना तो फिर बच्चे को अपने आप में अंडरस्टैंडिंग डेवलप होना शुरू हो जाती है। तो इसके लिए देखो हमें बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। टीचर्स और लर्नर्स दोनों के एक्सपीरियंसेस से हमें कुछ और आइडियाज़ पिक करने की ज़रूरत है, तभी क्या होगा कि जो कमियां हैं हम उनको इम्प्रूव करेंगे। क्योंकि लर्नर कौन है? स्टूडेंट। अगर स्टूडेंट की आपने ओपिनियन ले लिए तो जो भी कमियां हैं हमारे एजुकेशन सिस्टम में वो सॉर्ट आउट हो जाएगी, और जो टीचर है उसने क्या चैलेंजेस का सामना किया है वो अगर अपनी तरफ से ओपिनियन पुट कर देगा तो उसका बेनिफिट भी डेफिनेटली एजुकेशन सिस्टम को मिलेगा। और उन्हीं चीज़ों का एनविसाज करते हुए समग्र शिक्षा 2.0 जो है वो लॉन्च हुई है। तो राइटर कौन है? सेक्रेटरी है school education, union ministry of education, right. आगे चलते हैं। फिर देखो लास्ट में तो ये चीज़ बताई जा रही है कि जो एसेट मोनेटाइजेशन पाइपलाइन अभी लॉन्च की गई है तो उसमें अभी संडे को आर्टिकल आया था पी चिदम्बरम जी का, तो उन्होंने गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ किया है। तो राइटर एक तो क्लैरिटी ये देना चाहते हैं कि जी एक तो आप स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट और एसेट मोनेटाइजेशन दोनों के डिस्क्रिमिनेशन को थोड़ा समझो। अगर स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट अगर गवर्नमेंट करती तो इसका मतलब ये था कि गवर्नमेंट अपने शेयर्स को सेल कर रही है किसी भी प्राइवेट इंडिविजुअल को या प्राइवेट एंटिटी को। तो यहाँ पर ये स्ट्रेटेजिक डिसइन्वेस्टमेंट ना होते हुए क्या है, मोनेटाइजेशन, कि सरकार के पास में ऐसे बहुत सारे एसेट्स हैं जिनके वहाँ पर पैसे की शॉर्टेज की वजह से काम प्रॉपर नहीं हो पा रहा है, तो उसके लिए एक ऑप्शन निकाला गया है कि क्यों ना जी वहाँ पर प्राइवेट प्लेयर्स को पार्टिसिपेशन दिया जाए और अगर वो थोड़ा सा पार्टिसिपेट करेंगे तो वो एसेट्स भी काम में आने लग जाएंगे और रिजल्ट ये होगा कि पैसे की शॉर्टेज गवर्नमेंट के पास में है ना, तो वो प्रॉब्लम कंटिन्यू ना रह करके अभी जो भी एक तरीके से ब्रेक लगा हुआ है ना डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ पे, वो नहीं लगेगा, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो पाएंगी और जो प्रोजेक्ट्स फंसे पड़े हैं वो कंटिन्यू हो पाएंगे। तो एक तो ब्राउन फील्ड प्रोजेक्ट्स पे ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है। दूसरा यहाँ पर बता रहे हैं कि आप इन्वेस्टमेंट में एक बार देखो तो सही किस तरीके का पैटर्न यूज़ किया गया है। एक तो यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट, एक दूसरा है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। ये म्यूचुअल फंड की तरह काम करते हैं, जहां पर एक छोटे से छोटा इन्वेस्टर है ना, जो कम अमाउंट में इन्वेस्ट करना चाहता है, वो भी पैसा इन्वेस्ट कर सकता है अपना इन म्यूचुअल फंड्स में। और फिर इससे क्या होगा कि रियल एस्टेट में काम, जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ है वो बढ़ेंगी और इंफ्रास्ट्रक्चर को वो बूस्ट मिलेगा। देखो ये चीज़ तो हम बार बार देखते आ रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर को बूस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर हमारी इकोनॉमी को बाउंस बैक करना है तो, क्योंकि इसका मल्टीप्लाइंग इफेक्ट आता है कि आज चलो आपने एक रोड कंस्ट्रक्ट की तो रोड को बनाने में जितने लोगों को जॉब मिलेगी, उसके बाद में रोड बनने के बाद में कितने लोग वहाँ पर ढाबे खोल लेंगे, अपनी थड़ियाँ चला लेंगे, कितने ही वहाँ पर होटल्स खुल जाएंगे। तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती है, मल्टीप्लाइंग फैक्टर ये बहुत सारे आते हैं, राइट। इसके अलावा तीसरा जो पॉइंट है वो ये बोलना चाह रहे हैं राइटर कि अभी आप देख सकते हो कि नेशनल मोनेटाइजेशन पॉलिसी जो है, ठीक है, इसके लिए बोला पी चिदम्बरम जी का ये कहना था कि Discussion ज़्यादा नहीं हो पाया, एकदम ओपेक है। तो राइटर यहाँ पर ये बोलना चाह रहा है, राइटर बेसिकली हरदीप एस पुरी जो कि हमारे पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मिनिस्टर हैं, जो कि पहले सिविल सिविल एविएशन मिनिस्टर रह चुके हैं, तो इनका ये कहना है कि जी हमने तो बजट अनाउंसमेंट में ही डिक्लेयर कर दिया था, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने बजट का यूनियन बजट अनाउंस हुआ था उसी में बोल दिया था कि हम जो ये एसेट्स हैं हमारे पास में जो बिल्कुल अभी फंसे पड़े हैं, जो काम अच्छे से नहीं हो रहा just because of the shortage of money, तो उनको हम रिवाइवल देने के लिए ये हम प्रोसीडिंग्स शुरू करेंगे, जिसका हम नाम दे रहे हैं नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन। ठीक है, तो ये यहाँ पर थोड़ा सा डिफेंड करना था, कुछ एक दो चीज़ें थी, एक तो पॉइंट वो भी हमने समझने थे, वो भी समझे। फिर लास्ट आर्टिकल देखो, टू एंगेज तालिबान और not to. देखो चीज़ें वही रिपीट हो रही है, कुछ नया नहीं है। एक तो यहाँ पर एनालिसिस किया जा रहा है जो हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर एस जयशंकर जी, उनके स्टेटमेंट को कि उन्होंने वेट एंड वॉच का बात कही, तो बोला अभी तक तालिबान को चैलेंज करने के लिए अमेरिका तो देखो पूरा विड्रॉ कर चुका है, ठीक है, आज एक तारीख है, डेडलाइन कंप्लीट हो चुकी है। दूसरी तरफ आप देख सकते हो कि जो चाइना है, रशिया है, पाकिस्तान है, वो तीनों अपनी तरफ से अपने पत्ते खेलना शुरू कर चुके हैं। और चाइना तो बिल्कुल भी मौका नहीं चूक रहा, क्योंकि चाइना के लिए दो चीज़ें, एक तो वो इकोनॉमिकल एस्पिरेशन बहुत ज़्यादा रखता है, क्योंकि जब तक कोई कंट्री इकोनॉमिकल पावर नहीं बनेगा वो सुपर पावर नहीं बन सकता, और यही चीज़ इंडिया के लिए हमारे लिए लर्निंग्स है। दूसरी चीज़ आ जाती है वहाँ पर कि चाइना है वो इस चीज़ को लेकर के बड़ा सेंसिटिव है कि अगर तालिबान वहाँ पर अफगानिस्तान में अपनी पकड़ बनाता है और रेडिकल इस्लामिज्म को या एक्सट्रीमिज्म को फैलाने की पूरी पूरी कोशिश करता है, और उसके चलते अगर उइगर मुस्लिम्स के जो ग्रुप्स हैं वो अगर थोड़े से भी अगर ट्रिगर हो गए तो चाइना की जो इंटरनल डोमेस्टिक सिक्योरिटी है उसके लिए चैलेंज हो सकता है। तो उन चीज़ों में चाइना बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना चाह रहा। रशिया आपको पता ही है रीजनल इशू आ जाता है क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज रशिया के साथ में रिलेशन अच्छे रखते हैं और अफगानिस्तान में अगर इंस्टेबिलिटी है तो उसका सीधा इक्वेशन जाएगा सेंट्रल एशियन कंट्रीज जो स्थान है, तजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये चारों जो स्थान है ये सारे के सारे रशियन इन्फ्लुएंस में है। तो वहां पर रशिया अपनी सिक्योरिटी इंश्योर करना चाहता है और पाकिस्तान का तो देखो पूरा ही रोल है तालिबान को रिस्टोर करने में। तो ओवरऑल बात क्या आ गई कि इंडिया यहाँ पर वेट एंड वॉच की सिचुएशन में अगर अपने आप को रखता है तो उसके नुकसान थोड़े दिखाई देते हैं। वो कैसे कि आपने अभी तक तालिबान अफगानिस्तान में किसके साथ एंगेजमेंट रखी, तालिबान को तो रिकॉग्नाइज किया ही नहीं ना, आपने एंगेजमेंट रखी अशरफ गनी लेड रिपब्लिक गवर्नमेंट को, और अशरफ गनी तो खुद भाग गया, तो उस केस में अब कौन बच गया? तो रिपब्लिक का मतलब आप वहां के लोगों की फेद पर काम कर रहे थे। तो आज अगर आप इंडिया अफगानिस्तान में एक्टिव रोल प्ले नहीं करता है या फिर तालिबान के साथ में एंगेज करके और वहाँ के लोगों की, वहाँ के जो रेजिडेंट्स हैं, वहाँ के जो सिटीजन्स हैं, उनकी वेलफेयर के लिए काम नहीं करेगा इंडिया, तो फिर बाद में इंडिया के लिए जितना फेद क्रिएट हुआ है ना, जितनी सॉफ्ट पावर इंडिया ने क्रिएट की है, वो बोले लूज हो जाएगी। हमें स्ट्रेटेजिक पेशेंस है ना, उसको तो ध्यान में रखना है, ऐसी नहीं कि जल्दबाजी में कोई काम हो, पर इसका मतलब ये नहीं है कि हम हमारी एंगेजमेंट तालिबान के साथ करेंगे, क्योंकि Taliban is new reality of Afghanistan, इसको हम बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते। तो ये चीज़ यहाँ पे बताई जा रही है। वैसे तो देखो फ्रंट पेज पे न्यूज़ है, इंडिया ने तालिबान से बातचीत करनी शुरू कर दी है, बाकी आगे देखेंगे आगे क्या डेवलपमेंट्स हैं, वो टाइम बता देगा। ठीक है, तो चलिए इस Discussion में इतना ही था। Thank you very much, continue रहिए Gargi Classes के साथ।